ओम गणनाथ सरस्वती रवि शुक्र बृहस्पति पंचैतान संस्मरे नित्यम वेदवाणी प्रवर्तयेत। नमस्कार, ये LECHER ANTENA 3.3 वेवलेंथ पे न्यूट्रलाइज करें प्रीवियस रीडिंग 2.5 वेवलेंथ पे सेट करके SEVEN CHAKRAS की एनर्जी को हम स्कैन कर रहे हैं। This is the language of yes, this is the language of no. अगर ये डाउन उधर बैक जा रहा है तो नो है, मेरी ओर आ रहा है तो यस है। ये लैंग्वेज पहले चेक करनी होती है, मूवमेंट बदल भी सकती है, इसलिए जो है इसको जो है पहले चेक कर लेना है। अब जो हमारा इंडोक्राइन ग्लैंड सिस्टम है SEVEN CHAKRAS का, मैं उसको चेक कर रहा हूँ। हमारे सामने है बीना जी, तो इनका जो है क्राउन चक्र जो है ये नो दिखा रहा है, क्राउन चक्र आपका नो दिखा रहा है। थर्ड आई आज्ञा चक्र ओके है आपका, थ्रोट चक्र आपका ओके है, हार्ट चक्र आपका ओके है, मणिपुर सोलर प्लेक्सस, सैक्रल स्वाधिष्ठान, रूट चक्रा, मूलाधार, सारे जो SEVEN CHAKRAS में क्राउन चक्र जो है इम्बैलेंस दिखा रहा है। आपको जो है सिर दर्द, सिर में भारीपन या माइग्रेन रहता है?
हाँ।
रहता है, हाँ। तो स्ट्रेस बढ़ा हुआ होने की वजह से भी हो जाता है क्राउन चक्र ब्लॉक। इसके अलावा अगर आपको माइग्रेन रहता है, सिर दर्द रहता है, इस तरह की जो फ्रीक्वेंटली इस तरह की प्रॉब्लम अगर आपको फील हो रही है तो इसका मतलब आपका कहीं ना कहीं क्राउन चक्र में या थर्ड आई चक्र में कहीं ना कहीं एनर्जी डिसबैलेंस हो रही है। तो अभी हमने इसको LECHER ANTENA से ये चेक किया कि भाई इनका जो क्राउन चक्र, सहस्रार चक्र जिसको बोलते हैं, वो जो है वहाँ पर एनर्जी का फ्लो घटा हुआ है। अब उसको ठीक कैसे करना है, उसको बैलेंस कैसे करना है जिससे ये अच्छा फील करें, सिर में भारीपन, सिर दर्द, माइग्रेन की प्रॉब्लम से ये बाहर आए, तो उसके लिए हम प्रयोग कर रहे हैं Healy micro current frequency therapy device. यहाँ पे दो ऐप हैं, एक पिंक ऐप है, एक जो है आपका ब्लू ऐप है, हील एडवाइज़र एनालाइज़र ऐप। इसको हमने स्टार्ट किया। नेक्स्ट, और अभी हम चले जाते हैं AURA ANALYSIS पे। ये डाउनलोडिंग डेटाबेस ट्री पूरा का पूरा डाउनलोड कर रहा है। और यहाँ पे हम जाते हैं ऐड न्यू क्लाइंट में, पर्सन माने व्यक्ति का हमको ऐड करना है। टाइटल में श्रीमती, फर्स्ट नेम हो गया बीना, लास्ट नेम क्या लिखते हैं, डोबरियाल शर्मा लिखते हैं, S H A R M S Sharma. उसके बाद फीमेल सेलेक्ट कर दिया। ये अदर इन्फॉर्मेशन की इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है, इसको टिक कर दिया। Synchronize client data and related analysis data, इसको टिक कर दिया, ओके कर दिया। और यहाँ से टेक फ़ोटो, आप गैलरी से भी ले सकते हैं, पर अगर व्यक्ति सामने है तो उनकी फ़ोटो ले लीजिए।
ओके को क्लिक कर दिया, ये इनकी फ़ोटो आ गई है यहाँ पे। फ़ोटो आने के बाद जो है रिकॉर्ड वाइब्रेशन, सो इनकी बायोएनर्जी फील्ड है उसको रिकॉर्ड करना है, क्योंकि तभी जो है क्वांटम सेंसर जो है पूरा सेंस करेगा इनकी बायोएनर्जी बॉडी को। आपने ऐसे रखना हाथ में, ऐसे ऐसे रखना, ऐसे ऐसे करके, हाँ ऐसे रखिए, बस ऐसे पकड़िए, इसको छोड़ दीजिए। जो इनका बायोएनर्जी फील्ड है उसको क्वांटम सेंसर की सहायता से इनकी एनर्जी कहाँ डिसबैलेंस हो रही है, कहाँ पर सेल्स की रिपेयरिंग की रिक्वायरमेंट है, ये पूरा एनालिसिस करेगा। Record vibration, record vibration okay कर दिया हमने। सबसे पहले ये HEALY को डिटेक्ट करता है, HEALY कहाँ है, तो स्कैन फॉर हीलीज चल रहा है। पहले वो डिवाइस को स्कैन करता है कि डिवाइस है कि नहीं, एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ये micro current frequency therapy device है, जर्मन वैज्ञानिकों की एक अद्भुत खोज है ये, जो सेल्स लेवल पे यानी कोशिकाओं के स्तर पे जो है हील करता है। और जो शरीर है उसकी सबसे सूक्ष्मतम इकाई जो है सेल होता है, आपका कोशिका होती है। उसी कोशिका को यदि आप ठीक कर देते हैं तो सारे रोग उससे कट जाते हैं, क्योंकि कोशिकाओं से जो टिश्यू ऊतक, ऊतक से अंग बनते हैं, अंग से पूरा शरीर बनता है। तो इसलिए जो है इसको बीच में ऑन कर देंगे, ये बटन बीच का सेंटर का ऑन ऑफ का बटन है। ऑन करने से फिर ये जो है इसको डिटेक्ट कर लेगा इजीली। और ये आपका HEALY का एक सीरियल नंबर दिखाता है, इसको ये सीरियल नंबर से कनेक्ट करेगा। आप ये देख रहे हैं, ये डिवाइस आप नज़दीक कैमरे से दिखा सकते हैं, ये रिकॉर्ड वाइब्रेशन दिखा रहा है, ये जो है रिकॉर्डिंग हो रही है, इनकी बायोएनर्जी फील्ड को रिकॉर्ड किया जा रहा है। और यही एक सोर्स है, जैसे नाड़ी वैद्य नाड़ी देखता है, वैसे ही जो है एनर्जी पूरी की पूरी यहाँ पर इनका रिकॉर्ड हो गया है। इसके बाद ऊपर जो है ऐड न्यू क्लाइंट टिक कर दिया और the client has been saved को यस कर दिया। फिर इसको यस करके अब आप जो है AURA ANALYSIS करते हैं। रिकॉर्ड ऑरा को हम दबाते हैं। रिकॉर्ड ऑरा को दबाने के बाद इनका जो ऑरा है, बायोइलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड है, दिव्य कांति वलय, आभा मंडल, आ, उसकी जो है स्कैनिंग हो रही है और एक फ़ोटोग्राफ आपके सामने आ जाता है कि ये आपका। अब अगर आप कलर को रीड करना जानते हैं तो रीड भी कर सकते हैं और नहीं जानते हैं तो बार चार्ट से आप चेक कर सकते हैं। ये बार चार्ट है आपका। और आप देखिए, हमने LECHER ANTENA से चेक किया था तो यहाँ पर भी क्राउन चक्र को इन्होंने टिक किया हुआ है। अगर आप देखेंगे नज़दीक से तो ये क्राउन चक्र यहाँ पर भी वीक दिख रहा है। बाकी चक्र इनके ठीक दिखा रहे हैं LECHER ANTENA में, किंतु क्राउन चक्र को हमें टैली करना, क्राउन चक्र जो है HEALY भी बता रहा है कि इसको जो है रेमेडी की रिक्वायरमेंट है। तो अब हम क्या करते हैं, इस पर स्टार्ट एनालिसिस पे आगे जाते हैं। स्टार्ट एनालिसिस किया हमने और इसमें हम क्या करते हैं, इंक्लूड हाई नेगेटिव रेलिवेंसीज को भी यस कर देते हैं और स्टार्ट एनालिसिस का हमने बटन दबाया।
तो पहले ये स्कैन देख रहा है कि भाई इनको किस तरह की FREQUENCY भेजनी है जो इनके एनर्जी बॉडी को हील करे, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट टाइप की फ्रीक्वेंसीज होती हैं। और यहाँ पर जो ये है आपका ब्लू ऐप ही हम चला रहे हैं, तो वाइब्रेट पे हम क्लिक कर देते हैं और इसमें हम जो है समय सीमा की सैंतीस सेकेंड वाला जो है हम इसको सेलेक्ट कर देते हैं, थर्टी सेवन सेकेंड वाला, और उसके बाद हम स्टार्ट कर देते हैं। तो स्टार्ट करके आप ये देख रहे हैं कि इस प्रकार से ये एनर्जी का फ्लो जो है इनकी तरफ जा रहा है। अब आप इसको गले में भी डाल सकते हैं, गले में भी डाल दीजिए, गले में डाल दीजिए इसको, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये आपकी एनर्जी बॉडी से कनेक्ट रहेगा। ये गले में डाल दीजिए। और आप ये देखिए इसमें दो तरह की लाइटें जल रही हैं। ये ऑरेंज लाइट है, इसका मतलब जो आपकी फ्रीक्वेंसीज़ हैं आपकी एनर्जी बॉडी के अंदर एंटर हो रही हैं थ्रू क्लाउड्स आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से। और ये जो ब्लू ब्लिंकिंग लाइट है ये कनेक्टिविटी विद द डिवाइस बता रही है कि डिवाइस से कनेक्ट है, ब्लूटूथ से कनेक्टेड है। और अब यहाँ पे इसको मैंने जो है टेन टाइम्स चलाना है, एक बार चला गया, फिर सेकंड टाइम है। एक तरीके से ये मेडिसिन देते हैं, डोज है एक प्रकार की, जैसे हम कहते हैं कि भाई एक गोली दो गोली सुबह लो, दोपहर में लो, शाम को लो, इतने मिलीग्राम की लो। तो इसी प्रकार से ये भी एक मात्रा होती है, इतने सेकंड चलाना है, एक मिनट चलाना है, कितना चलाना है, कितनी बार चलाना है। तो ये सब एक मेथड है एनर्जी साइंस के, क्योंकि जो हमारे विश्व के महान साइंटिस्ट थे आइंस्टाइन, तो उन्होंने भी ये कहा था कि भविष्य की जो औषधि होगी, मेडिसिन होगी, वो, वो जो है आपकी FREQUENCY होगी। मतलब अब जो है FREQUENCY के माध्यम से बीमारियों का इलाज होगा। तो ये बात जो है उनकी कही हुई है और आने वाले युग में ऐसा ही होने जा रहा है, क्योंकि हर चीज़ जो है वाइब्रेट कर रही है और जो चीज़ वाइब्रेट कर रही है वो एक पर्टिकुलर FREQUENCY पैटर्न पे वाइब्रेट कर रही है, और वो जो पर्टिकुलर FREQUENCY पैटर्न है वो आपकी बॉडी की रिक्वायरमेंट के हिसाब से काम करता है। तो वही साइंस ये यहाँ पर काम हो रही है। और ये जो है इनकी जो एनर्जी बॉडी है वो हील होगी और उसके जो इम्पैक्ट हैं, उसके रिजल्ट हैं, ये खुद भी फील करते हैं, क्योंकि जब हल्का सिर में हल्कापन इनको फील होगा तो लगेगा कि कुछ जो है ट्रीटमेंट हुआ है। तो ये मैं जो है सैंतीस सेकंड का थेरेपी दे रहा हूँ, सैंतीस थर्टी सेवन सेकेंड और टेन टाइम्स मैं चला रहा हूँ, सिर्फ just to check it whether crown chakra is healed और नॉट. और अगर कोई क्रॉनिक आपके पास आता है, इस तरह की प्रॉब्लम आती है, तो उसको आप दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, मैक्सिमम फाइव डेज़ का आप सेशन एक दे सकते हैं, उसमें क्रॉनिक भी हील हो जाता है। तो ये मैंने भी किया है, कई लोगों पे किया है। जैसे एक बार में वो ठीक नहीं हुए तो फिर उनको रिपीट करना पड़ा, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, और जब बार बार रिपीट किया तो उसके बाद फिर जो है वो रिजल्ट आने लगे। ऐसा नहीं है कि भाई एकदम कोई चमत्कार होगा, तो हर चीज़ के एक समय सीमा है और उस समय सीमा का जो है आदमी को पेशेंस धैर्य रखना चाहिए। रिजल्ट अच्छे आते हैं और एक एटीट्यूड जो है पैथी जो भी आप फॉलो कर रहे हैं उसके प्रति आपका बिल्कुल विश्वास होना चाहिए, उस पैथी के प्रति श्रद्धा भी होनी चाहिए ताकि वो पैथी अच्छा काम करे आपके सिस्टम में। तो यहाँ पर जो है एनर्जी पैथी काम कर रही है, एनर्जी पैथी पे आपका दृढ़ विश्वास होना चाहिए। और हमारा जो भारतीय जो सनातन परंपरा रही है वो आप मंत्रों की रही है और मंत्र भी जो है एक जो है ऊर्जा तरंगों को पैदा करते हैं। पर्टिकुलर FREQUENCY की ऊर्जा तरंगें मंत्रों के माध्यम से पैदा होती है। विनियोग ऋषि छंद के आदि और संकल्प के माध्यम से वो व्यक्ति विशेष को पहुंचाई जाती है। इस तरह से MANTRA THERAPY काम करती है और वही MANTRA THERAPY HEALY के माध्यम से भी हो रही है। HEALY भी वही काम कर रहा है जो हमारे वैदिक मंत्र करते थे। तो पद्धति सेम है, विधि अलग-अलग हैं, तरीके अलग-अलग हैं। तो अभी हम देख रहे हैं, अभी चल रहा है ये प्रोग्राम, हम वेट कर रहे हैं टेन इसके राउंड के। टेन राउंड पूरे होने के बाद फिर इसके LECHER ANTENA से हम दोबारा रीस्कैन करेंगे। तो LECHER ANTENA जो है आपका quantum resonance analytical system based nano technology का एक डिवाइस है। ये भी आपकी सूक्ष्म ऊर्जा तरंगों को स्कैन करने में सक्षम है। अर्नेस्ट लेकर जो ऑस्ट्रिया के भौतिक विज्ञानी हुए हैं उनके द्वारा खोज किया हुआ है ये और आज बहुत प्रचलित है। तो इसके माध्यम से हम चेक करेंगे और इसमें 2.5 वेव लेंथ जो होती है human cell harmonisation wave length है, उसके माध्यम से हम लोग चेक करते हैं चक्रास को, सेवन चक्रास को। तो ये आपका जो है अभी एक लास्ट राउंड और चलाएंगे हम इसको। आप डीप ब्रीथ लीजिए, लंबा लंबा सांस, लंबा सांस लीजिए, धीरे धीरे करके छोड़िए। जब आप कोई HEALY प्रोसेस में चल रहे होते हैं तो आपको मेंटली भी आपको जो है उसमें फोकस करना होता है। डीप ब्रीथ लीजिए, लंबा श्वास धीरे धीरे करके छोड़िए, भीतर लंबा श्वास लीजिए और धीरे धीरे करके छोड़िए। तो एक प्रकार का प्राणायाम, एक प्रकार का जो है ये भी योगिक क्रिया है डीप ब्रीथिंग का। डीप ब्रीथ लिया, लंबा श्वास लिया, धीरे धीरे करके छोड़ा। ये उसके लिए जो, जो है HEALY सेशन ले रहा है, जिसका ट्रीटमेंट हो रहा है, जो क्लाइंट है, तो ये उसके लिए अच्छा है यदि वो सामने बैठा हो तो उसको ऐसा करना चाहिए। अपना जो है सामान्य जिसे कहते हैं कि ये बिंदु मुद्रा है, शून्य मुद्रा है, ज्ञान मुद्रा है। इस मुद्रा में ऐसे बैठ जाइए और लंबा श्वास लीजिए और धीरे धीरे करके छोड़िए। तो ये मुद्रा लगा लीजिए, HEALY अपना काम कर रहा है, HEALY आपके गले में है ही। और ये मुद्रा आप लगा लीजिए। मुद्रा का भी अपना एक विज्ञान है क्योंकि क्रेनोसैक्रल थेरेपी का एक पार्ट है। सूक्ष्म जो है स्पंदन इसमें अनुभव में आता है। तो ये भी एक प्रकार का चिकित्सा है, मर्म चिकित्सा है ये। तो इस तरह की मुद्रा लगा करके डीप ब्रीथ करना है, कमर सीधी रखनी है, गर्दन सीधी रखनी है। और ये आपका सेशन ओवर हो गया है। टेन टाइम जो है हमने उसको कर दिया है। इसके बाद अब हम दोबारा चेक करेंगे, तो यदि आपकी प्रॉब्लम दोबारा आती है तो आप इसको फिर ले सकते हैं एज ए औषधि, as a medicine, energy medicine इसको दोबारा ले सकते हैं और दूर से बैठे हुए ले सकते हैं, क्योंकि अब इनका जो बायो एनर्जी फील्ड का डेटा वो स्टोर हो गया है सिस्टम में, तो अब जो है इनकी प्रेजेंस की ज़रूरत भी नहीं है। ये कहीं भी बैठे हुए बोल सकते हैं और ये इस तरह की जो है HEALY दूर बैठ कर भी इनको दी जा सकती है। डिस्टेंट हीलिंग आराम से हो सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप जब भी रीडिंग करेंगे 3.3 पे इसको पहले न्यूट्रलाइज करेंगे, ये कंपलसरी है। अगेन 2.5 वेवलेंथ सेलेक्ट कर रहे हैं to check the chakras energy. Now I am going to start from crown chakra. ये देख लीजिए आपका आ गया वापस है, पहले उधर जा रहा था ना। बाकी आपके सारे CHAKRAS ठीक थे, वो हमने चेक कर लिए थे, कहीं कोई दिक्कत नहीं थी, पर हमारा मेन फोकस यहाँ था। तो आप ये देख रहे हैं कि ये जो है LECHER ANTENA अब ये प्लस में आ गया, यानी अब ये दिखा रहा है कि क्राउन चक्र जो है अच्छा काम कर रहा है, वहाँ पे जो है हीलिंग प्रोसेस जो है सक्सेसफुल हुआ है। तो इस तरह की अगर ये पांच सीटिंग कर लेती है तो ये बीमारी पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। सिर से संबंधित, सिरो रोग संबंधी ये बीमारी पूरी तरह से ये जो है रिकवर हो जाएगी। ओम शांति।